शीर पीड़ा, अफ़गानी मिठाई। ये इसकी खासियत ये है कि बहुत ही क्विक ये मिठाई बनती है। क्विक तो बनती है, साथ में बहुत ही हेल्दी भी है। और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ टू इंग्रेडिएंट से आपकी ये स्वीट बनेगी और मिनटों में बनकर तैयार हो जाएगी।
हेलो दोस्तों, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? होप सो आप सभी बहुत अच्छे होंगे।
फेस्टिव सीज़न है तो बहुत सारा काम होता है, बहुत सारी शॉपिंग होती है, बहुत सारी प्रिपरेशन हमें करनी होती है। ऐसे में हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही क्विक बनने वाली ये स्वीट है अफ़गानी शीर पीरा। ये बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बनने वाली है। चलिए शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए एक बाउल शुगर, उसी मेज़रमेंट से आपको लेना है एक बाउल पानी। तो यहाँ मेज़रमेंट आपके पास मेज़रिंग कप नहीं है तो भी जिस भी आप बाउल से लेंगे सेम मेज़रमेंट लेना है। अब इन दोनों को मिक्स करके इसकी चाशनी हमें बना लेनी है। छोटे छोटे बबल देखिए साइड में आने लगे हैं। आपको तब तक पकाना है कि बड़े बबल्स आने लगे या इसकी जो कंसिस्टेंसी है देखिए ये पूरी इसकी तार गिरनी चाहिए, पूरी धार गिरेगी मतलब आपकी चाशनी तैयार है। उसमें इलायची पाउडर डाला है या आप हाथ से भी देख सकते हैं, ये हार्ड चाशनी नहीं बननी चाहिए, सिर्फ एक तार की चाशनी होनी चाहिए। अब इसमें हम डाल रहे हैं दो बाउल मिल्क पाउडर। आपको ये ध्यान रखना है जितना आप शुगर ले रहे हैं उतना ही उसमें पानी ऐड करना है और उसका डबल मिल्क पाउडर मैंने यहाँ ऐड किया है। और इसमें मिक्स ड्राई फ्रूट ऐड किए हैं, क्रैनबेरी ऐड की है, ब्लैक वाली दाख ऐड की है। इन सबको मिलाकर ये देखिए हमारी बर्फ़ी जमने के लिए तैयार है। अब हम या तो ग्रीस की हुई प्लेट में डाल देंगे इसे या फिर ये आ, पेपर पे, पार्चमेंट पेपर पे मैंने डाल दिया है और ऊपर से ड्राई फ्रूट से गार्निश कर सकते हैं हम इसे। आप चाहें तो यहाँ टूटी फ्रूटी या आ, कोई भी सूखे हुए जो फ्रूट्स होते हैं हमारे उनसे आप गार्निश कर सकते हैं। लीजिए आपकी तैयार है शीर पीरा। अब इसे हमें दो घंटे सेट करना है और उसके बाद में हमें इसे कट करना है। इस मिठाई को अगर आप चाशनी की कंसिस्टेंसी परफेक्ट रखेंगे तो उसको आप दो महीने के लिए एयर टाइट डब्बे में आप रखिए और एंजॉय कीजिए। देखिए कितनी टेम्पटिंग मेल्ट इन माउथ बर्फ़ी हमारी बनकर तैयार हुई है। शीर पीरा तो बनाइए ज़रूर से, क्विक बनने वाली मिठाई है तो आप ज़रूर से बनाइए और एंजॉय कीजिए। Thank you, thank you for watching. मिलते हैं फिर से नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप एंजॉय कीजिए। Don't forget to like, comment and share with your friends and family. Take care. Bye bye. Enjoy.